असलाम अलेकुम वेलकम टू जेएसके डिजाइन स्टूडियो मैं हूँ आपका टीचर जान शेर खान अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब में जेएसके डिजाइन स्टूडियो को सर्च कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आगको सर्च कीजिए सब सेनों कीजिए एडव इलेस्टेटर की ऐस 13 किलास है और आज की किलास में हुम सीखेंगे ट्रांसफॉम तो आइए स्टार्ट करते हैं ट्रांसफॉम स्लेक्त करने के लिए हमें सबसे पहले विंडो में जाना होगा और विंडो में हम यहाँ आएं जाएगा इस तरीके से हमें आप कोई शेप बनानी होगी ठीक है यहां से एक शेप टूल सलेक्ट करेंगे और स्क्वेर बना लेते हैं ठीक है मैंने प्रोपोर्शनली बनाया है शिप के साथ प्रैस करके और इसलिए यह प्रोपरशनली बन गया आप चाहे तो नॉर्मल यह ज आ चुकी है ठीक है मैं इसे थोड़ा जूम कर रहा हूं ताकि आपको ठीक से नज़र आए ठीक है कुछ इस तरी किस ठीक है अच्छा मैंने जैसे इसको डी सेलेक्ट किया तो वैल्यू यहां से हतम हो गई तो जब भी हम प्रांसफोर्म पर काम करेंगे तो हमें अपनी जो भी हमारी शीप होगी उसको हम सेलेक्ट करेंगे ठीक है मैंने भी शीप को सेलेक्ट किया तो यहां हमारे पास कुछ वैल्यू जा गई ठीक है यह हमारे पास एक्सेस एक्सेस में क्या होता है मोव्मेंट होती है ठीक है हम जैसे इसकी वैल्यू पर यहां कहीं भी क्लिक करेंगे और simply इसकी value change करेंगे तो आप इसकी movement देखेंगे ठीक है अच्छा values मेरे बस इस वक्त यहां inches में है ठीक है आप चाहें तो आप अपनी values change कर सकते हैं points में रख सकते हैं pixels में रख सकते हैं अगर आप कोई वैप अगरे के लिए काम कर रहें तो इसके लिए हमें पिक्सेल सेलेक्ट करना होगा ठीक है अब मैंने पिक्सेल सेलेक्ट किया ठीक है यह हमारे box size यहां शोग हो रहा है ठीक है विड है हमारे पास 118 ठीक हम इसको अगर नॉर्मली लिख देते हैं 120 और एक्सेस में क्या होता है हम जैसे इसकी वैल्यों ऊपर की तरफ बढ़ाएंगे मतलब ज्यादा करेंगे तो यह राइट राइट की तरफ मूब होगा ठीक है और अगर हम इसकी वैल्यों को कम करेंगे नीचे वाले arrow की प्रेस करेंगे कीबोट से तो आप देखेंगे इसकी जो है इसकी मूवमेंट मतलब यह लेफ साट की तरफ मूब होना स्टार्ट हो जाएगा ठीक है इसी तरीके से हमारे पास वाइक्सिस वाइक्सिस की वैल्यों जैसे हम बढ़ाएंगे तो यह नीचे की तरफ स्क्रोल होगा ठीक है और अगर हम इसकी पैल्यूज दुबारा क करके आगे पीछे जहां रहना चाहें वहां आप इसकी पूजिशन सेट कर सकते हैं ठीक है यह तो आप को समझाने के लिए मैंने बताया है अच्छा यह हमारे एक बॉक्स है ठीक है बॉक्स का साइज हमारा 120 है यहां से हम इसका एंगल चेंज कर सकते हैं डिग्री हमारे बा करेंगे तो यह हमारे बस नीची की तरफ रोटेट होगा ठीक है आप चाहें तो फिर यह माइनस में भी वैलियो और आपके बस कोई सेलेक्टिट वैलियो है जैसे मेरे पास है माइनस 45 माइनस 45 लिखूंगा तो यह खुद माइनस 45 पर आगे ठीक है अच्छा यहां मैं एक और चीज एड़ करना चाहूंगा मैं दुबारा से एक सर्कल बनाता हूं मैं है कि एगर हमारे सरकल है फॉर इसमपल हमें अगर कोई साइज परोपोर्शनरी बड़ा करना है तो अब्सक्रीए यहां चेंट पर क्लिक करना होगा वह आपको पता भी है अल्रड़ी बट्र मैं एड़ करते चलों कि अगर हम यहां से इसको अन्चेक करते हैं वेल्यो च तो विट कम होगी इसी तरह हाइट में भी अगर हम इसकी हैट बढ़ाना चाहें तो हम उपर आड़ी दबाएंगे दिंग तो इसके हाइट बढ़ेगी और निछी प्रेस करेंगे तो उसकी हाइट कम हो जाएगी ठीक है और अगर प्रोपोर्शनली अगर में कुछ साइज चाहिए होगा तो अब मैं यहां इस पर चेक लागाता हूं यहां की वैल्यू 158 कर रहा हूं जैसी में नीचे वाले टेप पर हांगो वाटोमेटिकली 158 हो जाएगी क दोनों वैल्यू जो है यह अपस में लेंक है तो अगर यहां पर चेक नहीं होगा तो आप चेक खुछ से एड़ कर सकते हैं अच्छा इसके बाद मैंने डिगरी के आपको बता दिया अच्छा है डिग्री मतलब रोटेशन जो है रोटेशन अगर आपको करनी होगे यहां आ तो यह इस तरीके से हो सकती है एक है ऐसे एंडू कर रहो हूं अच्छा इसके बाद बराबर में है हमारे पस नेक्स्ट जो है वहे शेयर टूल का अल्रेडी मैं आपको बता चुका हूं इस स्केल वाले टूल में इसके जो ख्लासिस थी उसमें स्केल टूल भी था शेयर इसकी टॉप और बॉटम लेफ्ट और राइट नहीं टॉब बॉटम को अगर हम मुफ करना चाह रहे हैं आगे की तरफ करना चाहेंगे तो यहां क्लिक करके हम बैल्यूज इसमें एड करेंगे ठीक है उपर और एलो की करेंगे तो बहुत बहुत राइट की तरफ मुफ होना हो जाएगा ठीक है और अगर हमें लेफ्ट साइट की तरफ इसकी रूटेशन चाहिए तो हम इसे डाउन वाला मतलब एरो की प्रेस करेंगे यह हमारी एक्ट्वल पॉजिशन है अब मजीद में डाउन करूंगा तो यह देखिए लेफ्ट साइट की तरफ मूव हो रहा है इसकी रूटेशन लेफ साइट पर हो रही है तो शेयर टूर के बिसिकली यही काम है कि हम टॉप गॉटम इसको एडजस्ट कर सकते हैं अकॉर्डिंट टू और इसके बाद मजीद इसमें भी वैल्यूज है अगर आपको यहां से से लेक्टिट बैल्यूज लें चाहिए इसका मतलब बैकवर्ड ठीक है और अगर आप प्लस में लेंगे प्लस थार्टी लेंगे तो यह राइट राइट ही तरफ मुझ हो जाएगा ठीक है इस तरह किसे अच्छा है इसके बाद एक और मजीद इसमें हमारे पास है स्क्वेर के रेक्टेंगल प्रोपर्टीज है ठीक है उसमें क्या गाम होता है यहां आपको एरो की नजर भी आ रहा होगा कि यहां से इसकी बढ़ेगी और यह है हमारे पास हाइड ठीक है तो अगर यह लिंक है तो प्रोपोर्शनली अगर हम इसको बढ़ाएंगे तो यह बढ़ा हो जाएगे जैसे कि मैंने आपको यहां बताया बैलियो प्रोपोर्शनली बढ़ी होगी और पैसे ही यहां से कम होगी और ज्यादा होगी और यहां से भी हाइड कम होगी और ज्यादा होगी ठीक लेकिन यह भी लिंक है तो इस पर इसे प्रोपोर्शनली हो रहा है अगर मैं अनलिक करके इसको अब बढ़ाऊंगो तो इसकी बीट पढ़ेगी ठीक है और मैं इसकी अगर इसको बढ़ाऊंगा तो यह हमारे पास हाइट है ठीक है तो मैं इस तरह हाइड भी एड्जेस्ट कर सकता हूँ तो में कुछ ज्यादा आप्शिंज नहीं है बट जो थोड़े बहुत है उसके बारे मताता चलो यह है रोटेशन टूल यहां पर जैसे मैंने बता है रोटेशन टूल यहां से हम कोई भी डिग्री इसकी चींज कर सकते हैं ठीक है और अच्छा इसमें एक और चीज है जो के अ पॉइंट है इसके इसको हम पकड़ के नीची की तरब ड्रै करते हैं तो यह इस तरीके से चारो कॉर्णर हो जाते हैं ठीक है लेकिन यहां पर देखेगा यहां पर चारो वैल्यूज डिफरेंट है आपको एक पार्ट करना चाहिए वह भी कर सकते हैं वह हम डिर्यक्ट से कर सकते हैं हम जब एक को क्लिक करके इसको करेंगे तो यहीं से हो जाएगा टॉप पॉटम से ठीक है तो अगर मैं यहां से करना चाहूं तो वैल्यूज मैं उपर की तरफ प्रेस करूंगा तो यह फोर साइट से होना शुरू हो गए ठीक है अच्छा यहां पर भी यह चीज से इसको हटा देता हूं इस लिंक को ठीक है अब यह सारे डिवाइड हो गए सेबरेट हो गए ठीक है तो मैं सिंप्ली यहां अगर इसकी बढ़ाना चाहूं टॉप कॉर्णर तो अब यह देखें सिर्फ हमारे पस टॉप कॉर्णर चेंज होगे ठीक है उसमें कर आपको दिखेंगे यह दिखें चार साइट आपको नदर आ रही है ठीक है और इसे यह भी है हमारे पस यहां से भी हम कर सकते हैं आप सबकी बेल्यूज अलग अलग है यह है तो मैं इसको बाइड डेपॉल्ट कर रहा हूं इस वक्त ठीक है अब यह हमारे बारा है स्क्वार की पॉइंच एड़ करता है क्यी जो हमारे पांड है ठीक है मैं इसको लीव कर रहा हूं मैं कुछ ज्यादा स्क्वार बना लेता हूं ठीक है लेकिन कुछ Hai नहीं Golf प肯 ठीक कॉर यहां से अगर हम इन सब को प्रोपोर्शनली बड़ा करना है तो हम यही करेंगे यहां पे हम पहले link करेंगे इनको ठीक है link करने के बाद हम इसकी value change करेंगे ठीक है यह हमारे पर रहे टू-ण्रेड बाई 170 गई टो हम इसको ट्वेश्वेंटी गई तो सब भी इसी तरीके से था सब की बंढ़ रही है यहां जैसे कि मैंने कुछ दिर पहले आप को बताया कि आपकी साइस बढ़़ जाए है ये सेंटर वांए ठीक हैं आप देखेंगे तो सैंटर से यह size पर बड़ा है लेकिन अगर मुझे corner से करना है तो मैं यहां से कर सकता हूँ यहां से भी मैं let's suppose मैं इसे corner पर अगेन ले आता हूँ और मैं चाहता हूँ कि अब इसका size नीचे की तरफ भूप हो ठीक है इस corner से तो हम यहां से जो टॉप है हमारा यहां पर हम reference point को क्लिक करेंगे अब मैं इसका size बड़ाऊँगा तो अब ये देखें नीचे की तरफ इसका size बढ़ेगा ठीक है क्योंकि हमारा जो reference point है वो यह बाला यह side है हमारे पास reference point अगर मैं center कर देता हूँ यहां से center कर दिया अब मैं इसब वे लिए चेंज करूँगा तो । यह यहां भी है और एक चोटा सा सरकल बनाते हैं और एक बड़ा सा ठीक है अब जिससे हमारे पर यह सब सरकल जाएं तो मैं प्रोपोर्शनली अब इसको बढ़ाना चाहूं पहले मैं एक का साइज बढ़ाऊं ठीक है फिर उसके बाद इसका बढ़ाऊं तो इस तरह काफी टाइम कंस्योम हो गई है तो सिंपल इसके लिए यही सविशन होता है इसको एक साथ सेलेक करें ठीक है और प्रोपोशनली लिंक करके प्रोपोशनली यहां से दोनों का साइज बड़ा हो जाएगा बड़ा करना चाहिए बड़ा भी कर सकते हैं च्छोटा करना चाहिए तो छोटा भी कर सकते हैं ठीक है अचा हो आउब हमारे यहां एक और चीज है जैसे के मेरे पास यह एक बॉक्स है ठीक है मैं इस बॉक्स की अनीसी ले लेता हूं कि इस बॉक्स की कॉपी लेता हूं मैं इसकी written complete copy लेता हूं ठीक है और इसका size मुझे बड़ा चाहिए मतलब यह साइज है इस से बढ़ा चाहिए यह से छोड़ा चाहिए पहले तो हम बड़े की बात करते हैं अगर अब यह इन दोनों का size पहले मैं यहां से दोनों को साइज 39 है है तो मैं simply इसको 40 कर देता हूँ और इसको भी 40 कर देता हूँ ठीक है अब यह दोनों का साइस 40 हो चुका है ठीक है और मुझे इसका साइज वनिजबत इसके बढ़ा चाहिए ठीक है तो सिंप्ली अगर मेरे बास मुझे इस वैल्यों को अभी डबल करना है तो मैं 80 भी टाइप कर सकता हूं लेकिन बाद वोगत ऐसी वैल्यों होती है हमें नहीं पता जैसे के फॉर इसेंपल 139 है ठीक है 139 वे 139 अब हमारे बस सबसे बचने के लिए सबसे शॉर्ट कट यह है 139 है ठीक है मुझे अगर इसे टू टाइम करना है मतलब इसे और बड़ा करना है तो सिंपली यहां 139 इसके साथ मैं स्टार एड करूंगा स्टार मतलब मैं इसे टू प्रेस कर दूंगा सेम फिर मैं नीचे वाली बॉक्स में होंगा तो यह देखिए अब आपको यह बॉक्स 278 नजर आ रहा है ठीक है मैं अब यह हमारे बस 139 थे कैं मैं इसे माइनस कर रहा हूं माइनस का डैश का निशान मैंने एड किया इसमें और 30 लिख रहा हूं ठीक है जैसे ही मैं मैं इस 30 लिखूंग अब यह देखिए 139 से म प्लस 11 में इसमें एड कर देता हूं ठीक है यह हो गया है 109 प्लस 11 120 तो यह भी एक shortcut है हम इस तरीके से भी values इसमें एड कर सकते हैं ठीक है अच्छा अब हम चलेंगे एक मजीर एक अच्छा option है transform में transform each ठीक है transform each क्या अगन करता है हम यहां से पहले इसको select करेंगे ठीक है यह हमारे पास यह boxes है मैं इसे थोड़ा जूम कर रहा हूं simply हम right click करेंगे रैट लिंग करने के बार transform और यहां आपको नजर आ रहा हूगा transform each ठीक है transform each पर जैसी में क्लिक करूंग यह मेरे पास एक और टैब खुल गया है ठीक है इसका scale अच्छा यह सब करने से पहले प्रेवियों पर पहले चेक लगाने आपने ठीक है क्योंकि प्रेवियों पर चेक नहीं होगा तो आपको नजर नहीं आएगा कि इसमें क्या addition हुई है चेंजिस होगी है सब्ट्रेक्शन होगी कुछ भी आपको नजर नहीं आएगा तो हमेशा प्रेवियों पर चेक लगाएगा और इसके बाद यह 100% है ठीक है लेकिन में चारों की 20% मजीद बढ़ा हो जाए इसका size ठीक है increase हो जाए तो simply मैं यहां से इस value के change करके 120 पर ले आता हूं आप यह देखें इसकी width जो थी वह 120 पर आ चुकी है हर बॉक्स इसकी ठीक है मैं यहां इसकी height भी चेंज करना चाहूं यह मुझे चाहिए 130 तो यह 130 ठीक है each box transform each का मतलब कि हर एक को separately reduce होगा या increase होगा जो आप परना चाहें वह होगा ठीक है इसमें हमने 30% add किया है और इसमें हमने 20% ठीक है अच्छा मुझे अब इसकी move यहां लिखाव है move की section में horizontal और vertical मुझे अगर इसकी position change करनी है तो मैं वह भी कर सकता हूँ मैं अगर इस value को आगे की तरफ drag करूँगा तो यह देखें यह अपनों position से change होगे right side पर आगे है ठीक है मैं जितनी values बढ़ाता जाओंगा यह position change करता जाएगा और अगर मैं minus में चलूँँगा तो यह left side की तरफ move होना स्टार्ट हो जाएगा ठीक है इसी तरीके से वर्टेकल में भी अगर मैं प्लस करूंगा तो यह नीचे की तरफ आएगा जैसे कर मैं बैक पर जाओंगा लेफ साइड की तरफ तो यह ऊपर की तरफ move होना शुरूब हो जाएगा ठीक है तो हम इसकी वैल्यों को मैं इस चेंज करते हैं अब और देखें हर एक सेपरेटली यहा से हो गया अभी एक दूसरे के ऊपर आ रहे हैं तो इसके लिए हमें इसका च्वोटा करना होगा ठीक है साइज करने के लिए पहले मैं इसे नॉर्मघ परसंट पर ले ले लिका हो और इसे भी हंड्रीड परसंट पर है जीरो है इसकी चेंज कर रहा हूं यह आप देखें चैंज चेंज हो रहा है मुझे जिस पुजिशन पर चाहिए होगा हूं कर सकता हूं ठीक अगर मैं माइनस में करना चाहूं तो मैं डाउन मुझे करूंगो तो आप देखेंगे यह माइनस में सारे सेपरेटली रोटेट हो रहे हैं ठीक है तो मैं भी इसको करते तो हूँ आज की खिलास आपको पसंद आई होगी इशल्द अगले खिलास के ताथ फिर हाजर होंगे अब तक के लिए अला हाफिज